I am going to discuss about tender and its types so tender क्या होता है it is an invitation from the owner to the contractor to execute some work तो क्या होता है कि किसी बील्डिंग सपोज मान लिजे बन रहा है किसी जगा पे तो उसका owner या फिर client एक invitation invitation निकलता है advertise through advertisement जिसको देखके contractor क्या करता है कि apply करता है कि हाँ वो वो बील्डिंग करेगा तो basically एक invitation होता है through advertisement to execute some work at specified cost in specified time तो क्या होता है कि उसका जो owner या फिर client रहता है तो उसका cost भी बोल देता है या फिर उसके बाद उसका time भी बोल देता है तो क्लाइंट क्लाइंट क्या करता है कि मंहले e कि 50 लाक्स के 50 लाक्सी वो खर्चा कर सकता है इसके पीछे और उसके बाद उसका टाइम मेंशन किया जाता है कि बोलता है कि एक साल के अंदर वो बिल्डिंग बनना चाहिए तो यह एडवर्टाइजमेंट में दिया जाता है सब्सक्राइजमेंट में पडश्चान के लिए जिसके बस पेडियास कोंट्रक्टर क्या करता है कि अप्लाई करता है उसका लिए तो यह होता है tender उसके बाद क्या होता है कि types of tenders तो कितने types रहता है generally chart type of tender रहता है पहला क्या होता है कि open tender open tender क्या होता है these types of tenders invite the contractors to bid by open advertisement in the Indian trade journals and other newspaper तो यह क्या होता है कि ओनार इंडियन किसी newspaper या फिर जार्नल पर यह tender निकाल देता है जिसके basis पर contractor apply कर सकता है या कि यह फिर open tender कहलाता है कि इसका मतलब कोई भी contractor apply कर सकता है इस काम के लिए तो इसके लिए यह open tender कहलाता है इसका मतलब contractor का कोई limitation नहीं है जो contractor का specific description ओनार मेंशन करता है तो उस basis पर हर एक contractor पांसो या छेसो हो हजार हो तो डैट नंबर आप contractors में apply for this project ओके तो यह होता है open tender उसके बाद क्या आता है लिमिटेड टेंडर ओनलिए selected number of contractors are invited to code their rates क्या होता है इसमें मान लिए उनार किसी जगा पर एक project करने वाला है तो उस local area पर कुछ-कुछ contractor को जानता है उनार या फिर client और उसका reputation भी अच्छा रहा है तो गया करता है client selected number of contractor को भी बुलाता है तो उसके basis पर मान लिए तीन या चार या फिर दस बीस contractors को बुला के जो ओनार client पहले से जानता है तो उसके बाद वो rate किसको contract देगा वो tie करता है ओके तो यह होता है limited tender limited numbers of contracts contractors are invited इसके बाद क्या आता है single tender single tender में क्या होता है कि invitation invitation is given to only one firm to render a service by quoting their rates तो इसमें क्या होता है कि एक ही contractor को बुलाया जाता है पूरा project के लिए if the coated rates are high it will be negotiated prior to the agreement of the contract तो उसे contract यह काम देने से पहले क्या होता है कि अगर contractor ज्हादा rate demand करता है तो उसके हिसाब से जो owner है वो contractor के साथ rate के about rate वो negotiate कर सकता है मान i जादा रेड़ बोल रहे तो और या फिर क्लाइंट उसके साथ का निगोसियेट कर सकता है तो उसके साब से वह कौन्टर को वही रेट पर काम देता है तो यह सिंगल टेंडर only one contractors contractor is invited उसके बाद आता है कि रेट कॉंट्रेक्ट रेट कॉंट्रेक्ट में क्या होता है इसली अदॉप्टेट फॉर सप्लाई ऑप मेटेलियर्स मेशिन टूल्स एड़न्स एट्सेटरा तो स्टोर के स्टोर के अंदर जितना मेट्रियर्स रहता है मेशिन टूल्स तो इसके रेट कॉंट्रेक्ट गुलिया जाता है यह एक टेंडर का टाइप होता है इस सप्प्लाई आट फीक्स रेट एक एक फीक्स रेट मेंशंग कर देदा है वह ना अंधा ओके फोर सप्लाई प्साविए प्याट प्रियोडा थाप्च उसक्ट्र यह होता है एप्याप्यु please like this video and subscribe my channel. Thank you.